नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले बेंगलुरु ब्लास्टर्स वर्सेस गुलबर्ग मैजेस्टिक्स यानी BB versus G Y G M Y के बीच की जो मैच है, जो श्रीराम महाराजा ट्रॉफी के S C A T twenty की जो मैच है उसकी टीम ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम सबको देख लेनी, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक यहाँ टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं, आपको नीचे जो क्रिएट अ टीम का ऑप्शन मिलता है उस पर क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं तीन टीमें ऑलरेडी बना चुका हूँ, जो माई टीम में जाके एक एक करके आपको एडिट करके दिखाता जाऊंगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है और कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाना है, ये सब बातें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ पिछले वीडियो जाकर चेक कर सकते हैं कि मेरे प्रेडिक्शन काफ़ी अच्छे जा रहे हैं, इतने भी बुरे नहीं जा रहे कि आप भरोसा ना कर सके। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं माई टीम पर क्लिक करके, और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो काफ़ी इंटरनेशनल प्लेयर यहाँ पर खेल रहे हैं भारतीय, जिसमें से मैं ज़रूर कोशिश करूँगा कि हर अच्छे बड़े प्लेयर को लेने की, जिन्होंने जिनका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है। सबसे पहले तो कीपिंग में हमारे पास दो ऑप्शन है, एक, एक यहाँ पर देख सकते हैं के के श्रीजित और एक अच्छा ऑप्शन है एस रक्षित। तो अभी फ़िलहाल इनको के श्रीजित को तो हम नहीं ले पाए, एस रक्षित को हम ज़रूर यहाँ पर ले सकते हैं। बैटिंग की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि काफ़ी यहाँ पर इंटरनेशनल प्लेयर खेल रहे हैं जो अभी तक काफ़ी अच्छा क्रिकेट खेल चुके हैं। मयंक अग्रवाल हो गए, मनीष पांडे हो गए, दीपक देवदत्त पडिक्कल हो गए। ये तीन बैट्समैन हमको अच्छे से पता है किस तरह से खेलते हैं, क्या आईपीएल में हमने इनको काफ़ी ज़्यादा खेलते क्रिकेट खेलते हुए देखा है। इसके अलावा भी और कोई और भी कुछ ऑप्शंस है जिसको हम अगली टीमों में ट्राई करेंगे, लेकिन इस टीम में मैं सिर्फ मयंक अग्रवाल, मयंक अग्रवाल के बाद मनीष पांडे, देवदत्त पडिक्कल, इस तरह से तीन ही बैट्समैन के साथ जाऊंगा ताकि मेरे पास ऑलराउंडर में ज़्यादा ऑप्शन हो सके। ऑफकोर्स यहाँ पे जगदीश सुचित को हम नहीं छोड़ सकते, इनको हर टीम में लेने की पूरी कोशिश मैं यहाँ पर करूँगा। आर भटकल को लिया है और आर पाटिल को लिया है और चौथा जो है क्रांति कुमार को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से देख सकते हैं। एक और है पी भाटिया जिनको हम अगले दो तीन दो टीमों में लेने की पूरी ट्राई करेंगे। अब चलते हैं गेंदबाजी पर। तो यहाँ पर गेंदबाजी में भी काफ़ी बढ़िया बढ़िया प्लेयर है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। आर बोपन्ना भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, इनको भी ले लिया है। उसके बाद वी कावेरप्पा को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ, ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। और इसके अलावा एस सिंह वन, इनको भी मैं इस टीम में शामिल करूंगा। एस सिंह वन को लेने के पीछे रीज़न यही कि मेरे पास क्रेडिट काफ़ी कम था और देख सकते हैं ज़ीरो क्रेडिट हो चुके हैं, तो इसकी वजह से हमें इनको लेना पड़ा, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं दोस्तों, ज़रूर आप इन पर इनको ले सकते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। ऑफकोर्स मयंक अग्रवाल काफ़ी अच्छे फॉर्म में है इस टीम में और जगदीश सुचित भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, तो इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन हम बना लेंगे। सबसे पहले एक बार प्रीव्यू कर लेते हैं और फिर दूसरी टीम हम देखेंगे कि मैंने किस तरह से बनाई। सबसे पहले इस टीम का प्रीव्यू करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं एस रक्षित को मैंने लिया है विकेट कीपिंग में, इसके अलावा किसी और कीपर के साथ मैं अभी फ़िलहाल तो नहीं जाने वाला हूँ। अगर बात करें तो बल्लेबाजी में मैंने और तीनों के तीनों बड़े प्लेयर जो इंटरनेशनल क्रिकेट खेल चुके हैं, जो आईपीएल में अच्छे खासे खेलते हैं, मनीष पांडे है, देवदत्त पडिक्कल है, मयंक अग्रवाल है, इन तीनों को शामिल किया है। बाकी किसी और को अभी फ़िलहाल तो इस टीम में नहीं लूँगा, अगली दो टीमों में काफ़ी चेंजेस करने की कोशिश करूँगा। उसके बाद अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो आर भटकल को लिया है, आर पाटिल को लिया है, जे सुचित, जगदीश सुचित को लिया है और क्रांति कुमार को लिया है। चारों के चारों ऑलराउंडर काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर चुके हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। तो इन चारों को अगर साथ में लेते हैं दोस्तों आप, तो आपको मैं बताता हूँ कि ये चारों अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आज आपको ये ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। इतना ही नहीं, आपको ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा ही सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पर भी टॉप थ्री अच्छे खासे गेंदबाजों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, जो कि है यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले तो आर बोपन्ना का नाम मैं लूँगा क्योंकि दोस्तों काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है। एस सिंह को मुझे लेना पड़ा है, 120 पॉइंट अभी तक वो भी दे चुके हैं, लेकिन इतने बुरे भी नहीं है तो। और वी कावेरप्पा को भी इस टीम में मैंने शामिल कर लिया है, ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो ज़रूर आप इनको ले सकते हैं, इन सब पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। ऑफकोर्स इस टीम को ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए बेहतर माना जा सकता है, दोनों के लिए ये एक अच्छी टीम है और दोनों पर लगा सकते हैं, एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग भी लगा सकते हैं, आप दोनों इस टीम पर लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अगर बात करें तो मयंक अग्रवाल को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ, जगदीश सुचित को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। एक काफ़ी अच्छे बैटिंग करके फॉर्म में है और एक अच्छा खासा ऑलराउंडर है जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा कर सकता है, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। चलिए इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह से मैंने बिल्ड की है। यहाँ पर दूसरी टीम की अगर बात करें तो मैंने यहाँ पर शुरुआत से ही चेंजेस करने की ठान ली थी, तो यहाँ पे फिर से मैं यहाँ पर रक्षित की जगह पे मैं के श्रीजीत को इस टीम में शामिल कर लूँगा क्योंकि ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो इनका भी परफॉर्मेंस बुरा नहीं रहा है, तो इसीलिए इनको भी लेना ज़रूरी है। इसके बाद बैटिंग पर चलते हैं तो यहाँ पर ऑफकोर्स मैं इस बार पांच बल्लेबाजों के साथ जाऊँगा, जैसे कि मयंक अग्रवाल तो रहेंगे ही, मनीष पांडे भी रहेंगे, देवदत्त पडिक्कल भी रहेंगे, लेकिन इसके अलावा और दो बल्लेबाजों को मैंने लिया है जिनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी काफ़ी अच्छा रहा है, जे आचार्य और ए जोशी। इनको भी अगर एक भी टीम में नहीं लेते तो हमें काफ़ी नुकसान हो सकता है, क्योंकि ये भी दोनों काफ़ी अच्छी बैटिंग और कर सकते हैं। तो ज़रूर आप और ओवरऑल अगर इनका भी परफॉर्मेंस देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रहा है। ऑलराउंडर पर चलते तो ऑफकोर्स पांच बल्लेबाज लेने की वजह से मेरे पास दो ही ऑप्शन बचे थे, तो यहाँ पर जगदीश सुचित को तो ऑफकोर्स मैं लूँगा ही, लेकिन इसके अलावा मैं पी भाटिया को इस टीम में शामिल करूंगा। पिछले टीम में मैं इनको नहीं ले पाया था और ऐसा ना हो मैं इनको टीम में ना लूँ और ये अच्छा परफॉर्मेंस कर जाए और हमें नुकसान हो सके, इसीलिए यहाँ पर उनको मैं इस टीम में शामिल कर लूँगा। अगर गेंदबाजी की बात कर ले तो यहाँ पर फिर से देख सकते हैं पी कावेरप्पा को ले रहा हूँ, आर बोपन्ना को ले रहा हूँ। इस बार तीसरे जो गेंदबाज है के वाधवानी को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इनको पिछली टीम में नहीं ले पाया था, लेकिन इस टीम में ज़रूर मैं शामिल कर लूँगा। अब फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किससे बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने फिर से थोड़ा हटके सोचा है, तो यहाँ पे देवदत्त पडिक्कल को कैप्टन और मनीष पांडे को वाइस कैप्टन बनाना चाहूँगा मैं। अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन एक बार पहले हम टीम प्रीव्यू करते हैं और तीसरी टीम उसके बाद ज़रूर देखेंगे। अगर बात करें तो यहाँ से पे देख सकते हैं मैंने कीपिंग से ही शुरुआत की है चेंजेस करने की। के श्रीजीत को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इसके अलावा पांच बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में ले रहा लिया है, मनीष पांडे को, जे आचार्य को, देवदत्त पडिक्कल को, मयंक अग्रवाल को, ए जोशी को। इन पांचों का यकीन मानिए काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है, ओवरऑल काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेल रहे हैं, अच्छी बैटिंग कर रहे हैं। तो ज़रूर आप इन पांचों को अगर साथ में लेंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत जाए या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो आप पक्का कर ही सकते हैं। इसके अलावा पी भाटिया और जगदीश सुचित, इस तरह से दो ही ऑलराउंडर मैं इस टीम में लूँगा, क्योंकि मुझे लगता है कि सोचिए अगर पी भाटिया अच्छे खेलते हैं और उनको हम कहीं भी ना ना ही लेते तो हमें नुकसान काफ़ी हो सकता है, तो इसीलिए इनको भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे भी एक चेंज है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि वाधवानी को ले रहा हूँ, उसके बाद वी कारेप्पा को ले रहा हूँ और आर बोपन्ना को वापस इस टीम में शामिल रख रहा हूँ। तो कुल मिला के एक अच्छी और संतुलित टीम मुझे नज़र आ रही है। आपको पता नहीं नज़र आ रही है नहीं है, लेकिन मुझे लग रहा है कि अच्छे और काफ़ी ज़बरदस्त टीम बन चुकी है, जिसके जिसको आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना हंड्रेड परसेंट अनिवार्य, मतलब आपको हंड्रेड परसेंट इस लीग इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना ही करना है। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करे ना करे आप पर आपकी मर्ज़ी, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। स्मॉल लीग के लिए भी वैसे टीम बुरी नहीं है, टीम अच्छी है, स्मॉल लीग भी आपको जिता सकती है, तो काफ़ी बढ़िया टीम है, तो ज़रूर आप उस तरह से कर सकते हैं। ग्रैंड लीग के और स्मॉल लीग दोनों लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों, इस टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो देवदत्त पडिक्कल का परफॉर्मेंस थोड़ा बेटर है मनीष पांडे से, तो इसीलिए मैं देवदत्त पडिक्कल को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, तो वही वाइस कैप्टन मनीष पांडे को बनाना बनाने जा रहा हूँ। तो दोनों के दोनों बेस्ट है, अच्छा परफॉर्मेंस है ओवरऑल, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। ग्रैंड लीग आपको जिता सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा ही सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और तीसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है।
तीसरी टीम में मैं फिर से एक बार यहाँ पे इस रक्षित के साथ ही जाना चाहता हूँ, बाकी किसी और कीपर के साथ नहीं जाना चाहता हूँ। अगर देखें तो अभी बैटिंग पर चलते हैं, मैं एक और बात ज़रूर बताना चाहूँगा, मयंक अग्रवाल, मनीष पांडे और देवदत्त पडिक्कल तो है ही मेरे पास, लेकिन इसके अलावा जे आचार्य को भी मैं इस टीम में फिर से शामिल करूँगा। आप अगर यहाँ पर चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये चार बैट्समैन थोड़े ज़्यादा बेटर रहेंगे। इस अगर आप फिर भी चेंजेस करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पे एक गौड़ा भी काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेल चुके हैं, एक ही मैच खेला है और एक ही मैच में उन्होंने एक विकेट भी लिए और कुछ मेरे ख्याल से पाँच छः रन भी उन्होंने बनाए हैं। तो यहाँ पर ऑलराउंडर पर चलते हैं तो यहाँ पर चार बल्लेबाज ले चुका हूँ, चार गेंदबाजों को भी मुझे लेना है। जगदीश सुचित और आर भटकल को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ एज अ ऑलराउंडर, ताकि आपको गेंदबाजी में भी चार ऑप्शन मिल सके। ये दोनों भी काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेल रहे हैं, तो ज़रूर आप इनके भी साथ जा सकते हैं, इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर बात करें तो यहाँ पे वी कारियप्पा को ले रहा हूँ, आर बोपन्ना को ले रहा हूँ, के वाधवानी को ले रहा हूँ, टी प्रदीप को भी ले रहा हूँ। टी प्रदीप को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था और इनका परफॉर्मेंस भी काफ़ी शानदार रहा है, काफ़ी बढ़िया रहा है, काफ़ी विकेटें निकाल रहे हैं, तो इनको भी कहीं ना कहीं लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर चार गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ। इसके बाद मैं चार गेंदबाज, चार बैट्समैन, दो ऑलराउंडर और एक कीपर के साथ जा रहा हूँ। अगर आप सोचिए, अगर आप इन चारों गेंदबाजों में से या फिर चार बल्लेबाजों में से अगर एक को किसी एक को ड्रॉप करते हैं तो यहाँ पे आपके पास के श्रीजित के रूप में एक अच्छा कीपर और एक मौजूद है, आप इस तरह से उनको भी शामिल कर सकते हैं टीम में, लेकिन बशर्ते आप एक गेंदबाज या फिर एक बैट्समैन कम कर लेंगे तो ही आप इस तरह से कर सकते हैं, वरना ये टीम काफ़ी बेहतर बन चुकी है। देख सकते हैं क्रेडिट भी हमारी इस टीम की खलास हो चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं। इसके बाद अगर फिर से एक बार टीम प्रीव्यू करने से पहले एक बार रिक्वेस्ट इस बार बताऊंगा कि कैप्टन और वाइस कैप्टन मैंने किसे बनाया, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा हटके सोचा है, जगदीश सुचित को मैं इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। तो जे आचार्य को अभी तक कहीं भी कुछ भी नहीं बना पाया था, काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया, लेकिन यही आपके लिए प्लस पॉइंट साबित होने वाला है। चलिए दोस्तों फिर से एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं और बताता हूँ किस किस तरह से इसका प्लस पॉइंट साबित होगा। सबसे पहले तो कीपिंग की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे इस रक्षित को मैंने ले लिया है वापस से। फिर से अगर देखें तो बैटिंग की बात करें तो चार बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ, जे आचार्य, देवदत्त पडिक्कल, मयंक अग्रवाल, मनीष पांडे। इस तरह से चार अच्छे खासे बैट्समैन मैंने यहाँ पर ले लिए जिनका परफॉर्मेंस ओवरऑल काफ़ी बढ़िया रहा है, काफ़ी शानदार रहा है। ऑलराउंडर्स की बात करें तो देवदत्त पडिक्कल, माफ़ कीजिएगा, देवदत्त पडिक्कल तो बैट्समैन में, ऑलराउंडर की बात करें तो आर भटकल को ले रहा हूँ और जगदीश सुचित को ले रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट ऑलराउंडर्स है और ओवरऑल इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार और जानदार रहा है। अगर बात करें गेंदबाजी को तो के वाधवानी को ले रहा हूँ, के कावेरप्पा को ले रहा हूँ। टी प्रदीप को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, उनको भी ले लूँगा क्योंकि इनका भी परफॉर्मेंस ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी शानदार रहा है। आर बोपन्ना, तो इस तरह से चार अच्छे खासे गेंदबाजों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, जिससे ये कि आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत जाए या फिर अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, इसीलिए इस तरह से मैंने किया है। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बनी है और मैं कहूँगा कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं। साथ ही साथ इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आ, लेकिन पहले एक ग्रैंड लीग ज़रूर लगा दीजिएगा, उसके बाद चाहे जितने इस पर स्मॉल लीग लगाए मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग पहले ज़रूर लगाएगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो हालांकि मैंने जगदीश सुचित को एक जगह पे वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन इस बार मैं उनको कप्तान बना रहा हूँ। अगर आप यहाँ पे चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन एक अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग भी कर सकते हैं, गेंदबाजी भी कर सकते हैं, तो मुझे लगता है ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है क्योंकि उनका भी ओवरऑल अगर परफॉर्मेंस देखा जाए तो काफ़ी शानदार रहा है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर डबल पॉइंट मिले आपको, इसीलिए यहाँ पर इनको कैप्टन बना रहा हूँ। तो जय आचार्य को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। तो अभी तक मैं इनको कहीं भी कैप्टन या वाइस कैप्टन कुछ नहीं बना पाया था, तो अब मैं इनको यहाँ पे बनाने जा रहा हूँ एज अ वाइस कैप्टन। फिर भी अगर कहूँगा कि आप इन दोनों में से किसी को भी चेंज करना चाहें, इनफैक्ट अगर आप मेरी तीनों टीमों में से कैप्टन या वाइस कैप्टन उल्टा भी करना चाहे, यानी कैप्टन को वाइस कैप्टन और वाइस कैप्टन को कैप्टन, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। या फिर आप खुद के हिसाब से अगर चेंज करना चाहे कैप्टन और वाइस कैप्टन तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर भी मैं आपको बता दूं आर बोपन्ना एक अच्छा ऑप्शन है एज अ कैप्टन के लिए, एस रक्षित भी एक अच्छा ऑप्शन है। तो आप अगर बात करें तो पहले टीम में मैं चार ऑलराउंडर्स में गया था, तो उनमें से भी अगर किसी को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना चाहे तो बना सकते हैं। चलिए दोस्तों, इस टीम के आ, को बता चुका हूँ कि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिए, क्रेडिट हमारे ख़त्म हो चुके हैं और स्मॉल लीग के लिए एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद आप यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करके सेव करते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा दोस्तों, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। काफ़ी सोच समझ के बनाई हुई टीम है। हाँ, एक दो चेंजेस करने तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कैप्टन और वाइस कैप्टन भी अगर आप चेंज करना चाहें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मुझे लगता है ये ज़्यादा बेटर कॉम्बिनेशन रहेंगे। I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक आप सब्सक्राइब नहीं कर पाए तो कर लीजिए, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग कर सकते हैं। बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे भी ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं, या फिर कोई और भी अपडेट रहते तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।